अगला जो शब्द जो हम सीखेंगे वो है गॉल। गॉल के कई मतलब होते हैं, जिसमें से पहला मतलब होता है पित्त। पित्त एक डाइजेस्टिव जूस होता है जो लिवर से सेक्रेट होता है, गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है। तो ये तो आप जानते होंगे कि गॉल ब्लैडर की कई बार बात होती है, स्टोन हो जाता है, पथरी हो जाती है, गॉल ब्लैडर स्टोन्स, तो ऑपरेशन करना पड़ता है। इसका एक और मतलब होता है पपड़ी नुमा फोड़ा, जैसे स्किन्स पे ब्लिस्टर्स हो जाते हैं, फोड़े ऐसे उभर के आ जाते हैं, कई बार आ, आ, पत्तों पे भी आ जाते हैं ऐसे, तो दोनों को ही गॉल बोला जाता है, पपड़ी नुमा फोड़ा। अब जो मतलब तीसरा बताने जा रहा हूँ वो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। गॉल का एक और मतलब होता है असभ्य और अशिष्ट होने का गुण, मतलब इतने असभ्य कि आप मतलब कोई नहीं भी देना चाहे तो भी आप ज़बरदस्ती ले लो, किसी से उठा लो, किसी की चीज़ इस्तेमाल कर लो, किसी को कुछ कह दो, तो इस तरह के गुण को भी गॉल कहते हैं। एक और मीनिंग है इसका, जो फोर्थ मीनिंग है वो है क्रोध और गहरी दुर्भावना महसूस करना किसी के प्रति या कुछ काम नहीं होने पे, जैसे आपकी चीज़ें बार बार गुम जाती हैं या खाना खाते वक्त बार बार खाना खाते वक्त कोई गंदे हाथ से आपका बर्तन छू दे तो आपको एकदम गहरी दुर्भावना, या आपको किसी से लोन मांगना पड़ जाए तो आपको एक गहरी दुर्भावना महसूस होती है, गुस्सा भी आता है, पर क्या करें। पांचवा होता है इरिटेट करना या क्लेश देना, किसी को जानबूझ के इरिटेट करो, तकलीफ दो, तो वो भी गॉल कहलाता है। तो चलिए इसके कुछ सेंटेंसेस देखते हैं। मेरे ख्याल से आ, पित्त और पपड़ी नुमा फोड़ा तो समझने लायक है, बाकी और जो इसकी मीनिंग जहाँ निकलते हैं वो हम उससे सेंटेंसेस से देखते हैं तो और समझ आएगा। एक्सट्रीमली टाइट जीन्स में गॉल your thighs, मतलब बहुत टाइट जीन्स आपकी आ, आपकी जांघों को क्लेश दे सकती है या तकलीफ दे सकती है या इरिटेट कर सकती है। तो यहाँ पे गॉल का मतलब होता है इरिटेट करने वाली, इरिटेट करना। एक और सेंटेंस देखते हैं। It galled Rohan to have to ask for a loan, मतलब रोहन को ऋण मांगना, रोहन को ऋण ऋण मांगने की नौबत आ गई, यह उसके लिए बहुत तकलीफ़ देने वाला या कष्टदायक था। तो यूजुअली आपको ऐसा मांगना पड़ जाए किसी से लोन, ऐसी सिचुएशन आ जाए तो कष्टदायक होता है, आप जिसमें आपको अपने ऊपर गुस्सा भी आता है या सिचुएशन पे गुस्सा भी आता है और तकलीफ़ अंदर से गंदी फीलिंग भी आती है अपने बारे में, तो that is also gall. तो गॉल, तो मुझे आशा है कि आपको गॉल के मीनिंग्स समझ में आए होंगे और आप इसे याद रख पाएंगे। धन्यवाद।